हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Tammos kitchen. और कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ और एक नई recipe लेके आई हूँ मैं आप सभी के लिए। आज हम बनाएंगे ande ka halwa। Recipe start करने से पहले मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे चैनल को। और मैं लिए हूँ चार अंडे, आठ टेबलस्पून ली हूँ शक्कर, एक गिलास ली हूँ दूध। आप देख सकते हैं ये गिलास से ली हूँ। और इसमें भी आधा बाउल दूध रखी हूँ मैं। इसमें हम मिल्क पाउडर डालेंगे। और ये मिल्क पाउडर का पैकेट ली हूँ मैं दस वाला। हर किसी के पास मावा नहीं होता, मावे से भी बनता है, लेकिन आज मैं मिल्क पाउडर से बना रही हूँ। और ये है देसी घी। और ये आधा चम्मच ली हूँ मैं कॉर्नफ्लावर। डालना है तो डाल सकते, वरना स्किप कर दीजिए इसे। और ये दूध में हम पहले मिला लेंगे अच्छे से कॉर्नफ्लावर को। अगर आपके पास है तो ही डालिए, वरना स्किप कर सकते हैं कॉर्नफ्लावर को, लेकिन मिल्क पाउडर ज़रूर डालें। और ये टेबल स्पून से बता देती हूँ मैं आपको, एक टेबल स्पून, ऐसे चार टेबल स्पून हो जाएगी हमारी मिल्क पाउडर। एक पैकेट डाल दीजिए चार अंडों के लिए। मैं मावे से भी बनाती हूँ, लेकिन हर किसी के पास मावा नहीं होता है, इसलिए मैं मिल्क पाउडर से बता रही हूँ आपको। और मिल्क पाउडर को हमें अच्छे से दूध में मिला लेना है, कोई लम्स नहीं रहना चाहिए उसमें। हमने अरारोट को पहले ही मिला लिया है। और ये फुल फैट दूध है, एक गिलास मैं डाल रही हूँ कढ़ाई में। हम कढ़ाई में सबसे पहले दूध डालेंगे, फिर शक्कर ऐड करेंगे। मैं टेबल स्पून से बता रही हूँ आपको, आठ टेबल स्पून है। आपको और मीठा चाहिए तो आप और ऐड कर सकते हैं उसमें। मीडियम फ्लेम पे हम दूध को रखेंगे, शक्कर भी पिघल जाएगी और दूध भी गर्म होगा हमारा। तब तक हम अंडों को फेंट लेते हैं फोड़कर। चार अंडों का बना रहे हैं हम हलवा। आपने पहले कभी बनाया होगा तो भी ट्राई करिए, अगर नहीं बनाया है तो भी मेरे तरीके से बनाइए। अंडों का हलवा बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, एक बार ज़रूर ट्राई करिए। ऐसे हम अच्छे से फेंट लेंगे। बनाना भी इजी है और खाने में भी बहुत टेस्टी है और हेल्दी भी है।
और ये तीन हरी इलायची मैं इसे कूट लूँगी, मेरे पास इलायची का पाउडर नहीं है। और हम अभी मिल्क पाउडर और अरारोट का आटा दूध में डाल देंगे। दूध हमारा गर्म हो गया था। और चम्मच को चलाते रहिएगा। हमने अरारोट का आटा इसलिए डाला है, थोड़ा थिकनेस आएगी, जल्दी जम जाता है दूध उससे। और हमने मिल्क पाउडर भी कम ही डाली है। इन सर्दियों में आप ज़रूर ट्राई करिए अंडों का हलवा और मुझे कमेंट करके बताइए कैसा था टेस्ट अंडों के हलवे का। और दूध हल्का सा हमारा थिक हो गया है, अब हम इसमें डाल देंगे फेंटे हुए अंडे। और चम्मच को चलाते रहिएगा, चम्मच बंद मत रखिए। अंडा जल्दी जम जाता है, लम्स हो जाएंगे हमारे हलवे में, इसलिए हमें चम्मच को चलाते रहना होगा। और जैसा हमारा अंडा पकने लगता है वैसे ही थिकनेस आने लगती है। अब मैं लो फ्लेम पे रखूँगी इसे पकने के लिए, मीडियम फ्लेम था। इसी तरीके से आप भी हिलाते रहिएगा, इसे छोड़िएगा मत। अगर हम छोड़ देंगे तो जम जाएगा और हलवा बराबर नहीं बनेगा। ऐसे हमें पाँच से सात मिनट तक कंटिन्यू हिलाना होगा इसे। और ये कुटी हुई इलायची डाल रही हूँ मैं, हरी इलायची है ये, तीन ही इलायची ऐड की हूँ मैं। सात से आठ मिनट हो गए हैं हलवे को पकते हुए और अच्छी सी थिकनेस आ गई है। अब हम डालेंगे इसमें घी, देसी घी डालिएगा, एक टेबलस्पून डाली हूँ मैं और थोड़ी देर बाद ऐड करूँगी, थोड़ा पकने दीजिए इसे, फिर ऐड करेंगे हम। और ये ली हूँ मैं ड्राई फ्रूट, मैं कूट कर डालूँगी इसमें। और ये पिस्ता और बादाम और काजू मैं रखी हूँ गार्निशिंग के लिए। और येलो फूड कलर है ये, एक ही बूंद डालेंगे हम। कलरिंग के लिए आपको डालना है तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिए इसे। और ये डालेंगे हम ड्राई फ्रूट्स, आपको जो ड्राई फ्रूट्स पसंद है वो डालिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मेरे लाइक्स बहुत कम हो रहे हैं, प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए आप।
और डाल रही हूँ मैं एक टेबलस्पून जितना घी। हमने चार अंडों के लिए दो टेबलस्पून घी यूज़ किया है। और कलर माशाल्लाह दिख रहा है अभी। और खाने में भी बहुत लजीज लगता है ande ka halwa। आप ज़रूर ट्राई करिए। अब मैं चम्मच से हिलाऊंगी इसे। ये अच्छा ठीक हो गया है अभी। अभी इसमें लम्स नहीं होंगे। मीडियम फ्लेम रखी हूँ मैं अभी। इसे हम और दो से तीन मिनट रखेंगे और बंद कर देंगे गैस। अगर आपको और थिक चाहिए तो और थिक करिए, थोड़ी देर और पकाइए। और मुझे यही स्ट्रक्चर चाहिए, मैं और नहीं थिक करूँगी इसे। आपको भी यही चाहिए तो ऐसे ही बनाइए। अगर और थिक चाहिए तो और थोड़ी देर दो मिनट पका लीजिए, एकदम सूखा सूखा हो जाएगा। और ये निकाल रही हूँ मैं बाउल में। इसे गरम खाइए या हल्का सा ठंडा होने के बाद खाइए, हल्का सा गुनगुना रहेगा तो भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, ज़्यादा गर्म में टेस्ट नहीं पता चलेगा। और ये मैं ड्राई फ्रूट्स डाली हूँ ऊपर से थोड़े से। मैं और भी नई नई रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करूँगी। प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट करिए और कमेंट करके मेरा हौसला बढ़ाइए। इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूँगी आप सभी से एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, सेफ़ रहिए। अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखना। Thank you for watching.